हेलो एवरीवन, मैं MithunSingh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सबसे पहले ये जो वन सेवा के द्वारा नई एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है, यानी कि आपको भरने के लिए आमंत्रित किया गया है आवेदन, तो सबसे पहले मैं आपको लास्ट डेट बता दूं और जो डेट है स्टार्टिंग वो बता दूं। तो देखिए 10 जनवरी से इसकी डेट स्टार्ट हो जाएगी, तो आप 10 जनवरी 2022 से इस फॉर्म को भर सकते हो। और आखिरी डेट क्या है, 9 फरवरी को। याद रखिएगा, इसमें अगर आपकी कोई गलती हो जाती है फॉर्म भरने के दौरान तो आपसे पचास रुपये लिए जाएंगे त्रुटि चार्ज के रूप में। तो फॉर्म भरते समय एक्स्ट्रा सावधानी बरतें और कोई भी गलती होने से बचें, इस बात का खास ख्याल रखेंगे आप। देखिए यहाँ से देखिए मैं आपको कुछ चीज़ें जो इंपॉर्टेंट है वो मैं बता दूं। एग्जाम डेट को जो है इन्होंने रख दिया है कब, 24 अप्रैल को। 24 अप्रैल को इनका जो प्री का एग्जाम है वो लिया जाएगा। तो इस बात का खास ख्याल रखें आप कि तीन इंपॉर्टेंट डेट है। 10 जनवरी को फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा, 9 फरवरी को आखिरी डेट है, 24 अप्रैल 2022 को इसका एग्जाम होगा। अब कहाँ से अप्लाई करें, तो देखिए आप सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पर जाकर के सारे अपडेट देख सकते हो, पहली बात। दूसरी बात याद रखिए कि इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है ना, जहाँ से आपको ये सारी चीज़ें भरनी है, तो यहाँ से देख लीजिए आप, मैं वेबसाइट लिख देता हूँ M P O N L I N E dot G O V dot in. देखिए जो भी गॉव डॉट इन पे आती है ना वेबसाइट, ये सरकारी वेबसाइट होती है। तो इस बात का खास ख्याल रखें। इस एप्लीकेशन, ये जो वेबसाइट दी गई है, यहाँ से जाकर के आप फॉर्म को भर सकते हो, याद रखिएगा। अब देखिए मैं नीचे आपको ले चलता हूँ और बात कर देता हूँ पदों की। तो देखिए सहायक वन संरक्षक की कुल 8 पोस्ट आई हुई है और वन क्षेत्रपाल, क्षेत्रपाल की 40 और परियोजना क्षेत्रपाल की 15। तो अगर आप इन पदों के लिए अपने आप को एलिजिबल मानते हो तो आप यहाँ पे फॉर्म भर सकते हो। अब देखिए फॉरेस्ट रेंजर में रिक्रूटमेंट आई है, तो मैंने आपको ये सारी डिटेल्स बता दी। अब देखिए जो सैलरी है ना, वो सातवें वेतनमान के अकॉर्डिंग कितनी दी जाएगी, छप्पन हज़ार एक सौ से एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये तक आपको दी जाएगी। तो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। और जो सब ये जो पीडीएफ है ना, ये पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel पे मिल जाएगी। और सिर्फ और सिर्फ देखिए विज्ञान, यांत्रिक, ये सब सब्जेक्ट से अगर आपने पास किया है तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो जाते हो। और कंप्यूटर कोर्स भी यहाँ पे चाहिए होगा, तो याद रखिएगा इस बात को। वन क्षेत्रफल क्षेत्रपाल विद्यालय से अगर आपने प्राप्त किया है प्रशिक्षण तो आप इस फॉर्म को भर पाओगे। अब देखिए पोस्ट नंबर 3 की ओर चलते हैं। तो देखिए ग्रेजुएशन आपका साइंस, कृषि से अगर आपने किया है तो यहाँ पे आप एलिजिबल हो जाते हो। और अगर आपने भौतिकी, रसायन विज्ञान, गणित, सांख्यिकी, वाणिज्य या फिर कृषि से किया है तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो जाते हो। प्रशिक्षण 18 महीने का अगर आपने लिया है वन क्षेत्रफल से तो आप इसे अप्लाई कर सकते हो। याद रखिएगा कुछ फिजिकल पैरामीटर भी हैं। अगर आपकी ऊंचाई एक है पुरुष के लिए और महिला के लिए डेढ़ सौ, और अगर एक सौ बावन सेंटीमीटर आप अनुसूचित जनजाति से आते हो या फिर महिला हो तो 145 में आपका काम चल जाएगा। तो इन चीज़ों को खास ख्याल रखेंगे तभी आप फॉर्म को भर पाएंगे। अब देखिए आयु सीमा की अगर मैं बात करूं तो 21 से कम नहीं और 40 से अधिक नहीं होनी चाहिए आपकी आयु। याद रखिएगा आयु की गणना एक एक दो हज़ार बाईस को की जाएगी। तो ये अच्छी बातें हैं, यहाँ पे इन्होंने कुछ बातें क्लियर करके रख दी है। और जो और इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको बता दूं। देखिए कोई भी कदाचार वगैरह अगर आपने किया, चोरी वगैरह करने की कोशिश की, तो ये आपको क्या करेंगे, दंडित भी करेंगे। ये सारी चीज़ें इनके सारी वेबसाइट पे दी गई है और ये पीडीएफ आपको Telegram channel पे मिल जाएगा। अगर आप यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हो तो you can apply here. मैंने आपको वेबसाइट बता दी है, वेबसाइट पर जा करके या सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पर जाकर सारी चीज़ों को देख सकते हैं। और याद रखिए एग्जाम डेट को पहले से अनाउंस कर दिया गया है। फॉर्म भरने की आखिरी तिथि 9 फरवरी 2021 है और 10 जनवरी से ये फॉर्म स्टार्ट होगा। तो ये आई है फॉर्म कहाँ से, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग से। तो अगर आप यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हो तो आप अप्लाई कर सकते हो, अच्छी वैकेंसीज है। Thank you so much for watching this video, have a good day.